Hello students, welcome to Global Online. So Jammu and Kashmir SET 2023 examination से रिलेटेड एक बहुत ही ज़्यादा Important एंड इंफॉर्मेटिव डिस्कशन आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि इस एग्जामिनेशन के लिए आपको वो कौन-कौन से Important Documents हैं जो कि अपने साथ लेकर जाने हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। ये सभी डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, अगर इनमें से एक भी मिस हो जाता है तो आपको एग्जामिनेशन वाले दिन हो सकता है कि एंट्री ही ना मिले। तो आप सभी इस सेशन में एंड तक बने रहिएगा। सो स्टूडेंट्स, आप सभी ने ये तो देखा ही होगा कि फर्स्ट अक्टूबर को अभी फाइनल हो चुका है कि आपका एग्जाम होना ही है एंड इसके एडमिट कार्ड्स भी जारी हो चुके हैं एंड I hope आप सभी ने ये एडमिट कार्ड्स डाउनलोड कर लिए होंगे एंड आपके preparation के लिए खास तौर पर पेपर वन के final preparation and final revision के लिए मैं यूट्यूब पर भी आपके लिए फ्री सेशंस लेकर आती हूँ, जिसमें अभी तक ऑलमोस्ट 90 वीडियोस हो चुके हैं, जिसमें आप देखोगे कि पूरे सिलेबस की एमसीक्यूज के साथ रिवीजन हम करवाते हैं। एंड आपने अगर अभी तक ये सेशंस नहीं देखे हैं, इनको देख लीजिए, क्योंकि इसमें से एज इट इज क्वेश्चंस भी एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं। सो, जैसा कि हम बात कर रहे थे, बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जिनको अभी तक admit card के बारे में नहीं पता, उन्होंने admit card पूरा डाउनलोड करके भी नहीं देखा है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि एग्जामिनेशन वाले दिन सबसे Important और सबसे पहली चीज जो आपको साथ लेकर जानी है वो है आपका एग्जामिनेशन का admit card. अब यहाँ पर सवाल आता है कि admit card की आप लोगों को ब्लैक एंड व्हाइट कॉपी लेकर जानी है या फिर कलर्ड कॉपी लेकर जानी है। सो, देखो स्टूडेंट्स, कुछ एग्जाम्स ऐसे होते हैं, कुछ सेंटर्स ऐसे होते हैं जो कि ब्लैक एंड व्हाइट कॉपी में भी चलते हैं, ठीक है, उनको कोई इशू नहीं होता, उनको सिर्फ admit card से मतलब होता है। लेकिन कुछ सेंटर वाले ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हमें सिर्फ कलर्ड कॉपी ही चाहिए क्योंकि उसमें आपके फोटो क्लियरली नजर आते हैं। तो आप लोग हो सके तो एक एक कॉपी दोनों की अपने साथ रख लीजिए ताकि एग्जामिनेशन वाले दिन आपको कोई परेशानी ना हो, क्योंकि कई बार सेंटर ऐसी जगह होता है कि आसपास आपको प्रिंट आउट निकलवाने का ऑप्शन भी नहीं रहता। तो पहले से ये चीजें अपने साथ रखोगे तो आपको बहुत आसानी हो जाएगी। दूसरी सबसे Important चीज है आपका आधार कार्ड। ओके, सो आपका आधार कार्ड आपका एक वैलिड आईडी प्रूफ होता है जो कि आपको साथ रखना है। बिना आपके आईडी प्रूफ के आपको एंट्री नहीं मिलेगी। अब यहाँ पर एक बात और Important है जो कि आपको ध्यान में रखनी है कि आपके admit card में आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी होगी, आपके आधार कार्ड में भी आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी होगी। सबसे पहले वहां पर आपका नाम और आपकी डेट ऑफ बर्थ मैच की जाती है, तभी चेक किया जाता है कि आपका आईडी कार्ड वैलिड है या नहीं। अब बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके आधार कार्ड पुराने हैं, उन्होंने अभी तक अपने आधार कार्ड अपडेट नहीं करवाए हैं। तो आप लोगों को मैं ये चीज क्लियर बता देना चाहती हूँ, अगर आपके आधार कार्ड में आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ है, यानी कि आपका डे आपका मंथ और आपका ईयर पूरा वहां पर लिखा हुआ है, तीनों चीजें मेंशन की गई हैं, तभी आपका आधार कार्ड एक्सेप्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। जल्दी से इसको चेक कर लीजिए। एंड अगर आपका आधार कार्ड अभी तक पूरा नहीं है तो आप लोग या तो समय है दो दिन का आधार कार्ड अपना रीन्यू करवा सकते हो, अपडेट करवा सकते हो किसी भी लोक मित्र केंद्र में जाकर, या फिर आप आधार कार्ड के साथ साथ अपना पैन कार्ड भी लेकर जाइएगा। ठीक है, पैन कार्ड या किसी के पास पासपोर्ट है वो भी लेकर जा सकते हो, लेकिन आधार कार्ड तो लेकर जाना ही है। ओके, सो ये एक्स्ट्रा आईडी कार्ड अपने साथ रख लीजिएगा ताकि किसी भी दिक्कत के समय पे आपको मदद हो जाए एंड कंफ्यूजन ना हो। देखो क्या होता है ना, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करती हूँ कि मेरे साथ भी आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ वाला इश्यू हो गया था, पूरी डेट ऑफ बर्थ नहीं थी और मैं आधार कार्ड ले गई थी। वहां पर एग्जामिनेशन सेंटर वालों ने उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया, ये बोलकर कि पूरी डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो हम इसको वैलिड कैसे माने, तो वो पुराना था। और वहां पर मैं इतनी कंफ्यूज हो गई, इतनी डर गई कि अब मुझे शायद एग्जाम देना नहीं मिलेगा। तो एग्जामिनेशन के दौरान भी मैं कांपती रही। वो पहले से ही शुरुआत ऐसी हो गई गेट पर ही कि अंदर आता आता क्वेश्चन भी मुझसे सॉल्व नहीं हो पा रहा था। तो ऐसा होना कॉमन है, इसीलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि जो जो चीजें कह रही हूँ उनको साथ जरूर लेकर जाइएगा, ठीक है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बिना एंट्री नहीं मिलती है, वो है आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स। सो इसकी आप कोई बात नहीं, तीन से चार कॉपीज अपने साथ लेकर जाइए, ठीक है। आ, कोशिश कीजिएगा जो फोटो आपके आधार कार्ड में होगी, जो फोटो आपने ऑनलाइन फॉर्म फिल करते समय रखी होगी साथ में, उसी फोटो को साथ ले जाइएगा। तीन चार कॉपी ले जाइए, क्योंकि कई बार अटेंडेंस शीट में भी वो पेस्ट करने के लिए बोलते हैं, कई बार नहीं भी बोलते, बट ले जाने में कोई दिक्कत नहीं है, साथ रखोगे तो अच्छा ही रहेगा, किसी चीज की कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सो, ये है फिर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो आपको अपने साथ लेकर जाना है। एंड आप एक अपना पेन भी लेकर जा सकते हो, ठीक है। पेन की यहाँ पर एक कंडीशन हमेशा क्या रहती है, कई लोग क्या बोलते हैं कि बहुत से फैंसी पेन अपने साथ लेकर जाएंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको किसी भी तरीके का वहां पर फैंसी पेन अपने साथ नहीं ले जाना है। आप लोगों को सिंपल सा एक जो पांच रुपए वाला पेन होता है, जिसकी बॉडी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होती है, जिसकी पूरी रिफिल आप लोगों को नजर आती है, वो पेन अपने साथ लेकर जाना है, क्योंकि ट्रांसपेरेंट बॉडी वाला ब्लू बॉल पेन ही अलाउड होता है, इसके अलावा कुछ भी अलाउड नहीं होता। एक बार फिर भी अपने admit card में इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिएगा। कई बार आ, वो लोग ये कहते हैं कि बॉल पेन हम खुद से आपको देंगे, कई बार वो लोग ये भी कहते हैं कि ब्लू नहीं सिर्फ ब्लैक बॉल पेन चलेगा, तो उसको पढ़ लीजिएगा इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से। लेकिन हमेशा ध्यान रखिएगा कि बॉल पेन ही रखना है एंड आपका पेन हमेशा ट्रांसपेरेंट बॉडी वाला ही होना चाहिए।
सो, ये कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जिनके बिना आप लोगों को किसी भी हालत में एंट्री नहीं मिलेगी। admit card, आधार कार्ड, तीन से चार copy of your passport size photograph जो कि सेम आपको लेकर जानी है, जो आपने फोटोज अपलोड की थी, एंड आपका एक पेन आपके साथ में होना चाहिए। ठीक है, आधार कार्ड या पैन कार्ड जो भी आईडी प्रूफ लेकर जा रहे हो उसकी आ, उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि ओरिजिनल, सॉरी उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि फोटोकॉपी ले जाओ, ओरिजिनल चलेगा, बस वहां पर वो क्रॉस चेक करते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं करते। ठीक है, सो इससे पहले एग्जाम देने से पहले एक से दो बार आप लोग फुल सिलेबस मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कर लीजिए ताकि आपको पता चल जाए कि एग्जाम में कैसे आप लोगों को टाइम मैनेज करना है। ओके, सो इसी के साथ स्टूडेंट्स फ्री वीडियोस और टेस्ट सीरीज के लिए Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिख लीजिए। इस पे क्लिक करते ही आप लोगों को यहाँ पर फ्री टेस्ट सीरीज मिल जाती है जो कि आपको एग्जाम की Final Revision में हेल्प करती है। एंड यूट्यूब पर डेली सेशंस तो मैं आपके लिए ला ही रही हूँ, तो उसको आप लोग ज़रूर फॉलो करते रहिएगा। So thank you so much everyone for watching this discussion and I wish you all the very best.